आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वीवो के Funtouch OS 14 update के 20 टॉप फीचर्स के बारे में। तो अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर Funtouch OS 14 का अपडेट है वो यहाँ पर आ गया है या फिर फ्यूचर में जल्दी ही आने वाला है, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, क्योंकि ये जो टॉप 20 फीचर्स हैं वो आपको काफी ज्यादा यहाँ पर पसंद आने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है प्लीज वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ताकि फ्यूचर में जैसे कोई बड़ा अपडेट आता है वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। इस अपडेट के अंदर आपको फर्स्ट बड़ा चेंज है वो आपको मिलेगा सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर, जो कि आपको मिलेगा स्मार्ट स्लाइड बार। तो ये वैसे काफी एक इंपॉर्टेंट फीचर है, क्योंकि अगर आप लोग इसको स्लाइड करोगे, अगर किसी एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो स्मार्ट मेन्यू है वहां पर ये ओपन हो जाता है। और इसकी जो साइज है वो भी आप लोग यहाँ पर छोटी या फिर बड़ी तो कर ही सकते हो, बाकी इसकी जो पोजीशन है वो आप लोग कहीं पे भी इसको यहाँ पर मूव कर सकते हो। अगर इसकी साइज आपको छोटी करनी है तो आप लोग कुछ इस प्रकार से इसको यहाँ पर छोटी विंडो के अंदर यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हो। बाकी ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको नजर आएगा। इसको कंप्लीट को एडिट करना है तो इस एरो पे आप लोगों को क्लिक कर देना है और यहाँ पर इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। अगर किसी एप्लीकेशन को ऐड करना है तो प्लस वाले आइकन के अंदर ऐड कर देना, और अगर किसी एप्लीकेशन को रिमूव करना है तो माइनस वाले एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना। और जितनी चाहो उतनी एप्लीकेशन है वो आप लोग इसके अंदर ऐड कर पाओगे। काफी नीचे तक यहाँ पर चलता जाएगा, लेकिन आपकी जो फेवरेट्स एप्लीकेशन है उनकी जगह है ना वो आपको बिल्कुल भी कम देखने को नहीं मिलेगी। और यहाँ से इसको हम लोगों को डन पे क्लिक कर देना है। अब मान लो एक बार जैसा कि मैं यहाँ पर कैलकुलेटर एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेता हूं और वहां पर ये चीज है वो काफी हेल्पफुल बन जाती है। मान लो हम लोग यूट्यूब पे या फिर कॉल करते टाइम किसी से बात कर रहे हैं, यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहे हैं और हमको कुछ कैलकुलेशन करनी है, तो हमारा जो कैलकुलेटर है वो डायरेक्ट स्मॉल विंडो है इसके अंदर कन्वर्टेड है। जो कैलकुलेशन आपको करनी है वो आप लोग डायरेक्टली यहीं पे कर पाओगे। तो मेरे हिसाब से काफी आप लोगों को ये एक हेल्पफुल फीचर है वो मिल जाता है। और इसको आप लोग यहाँ से उठा के कहीं पे भी मूव कर सकते हो, इधर उधर कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से ये वाली जगह है वही इसके लिए परफेक्ट है। अगर इसको आपको ऑफ करना है तो इसके लिए सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना और जो शॉर्टकट मेन्यू है वहां पर आपको चले जाना है और यहां पर आपको इसका ऑप्शन मिल जाएगा स्मार्ट साइड बार। तो यहां से आप लोग इस चीज को ऑफ भी कर पाओगे, लेकिन इतना अच्छा फीचर है तो हम लोग इसको क्यों ही ऑफ करेंगे। मैं तो इसको यहाँ पर काफी ज्यादा यूज करता रहा हूं। सेकंड चेंज है वो आपको इस अपडेट के अंदर मिलेगा, जो कि आपको मिलेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर। तो उसके लिए आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर चले जाना है। और सबसे पहले ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को अगर आप लोग यूज नहीं करते हो तो यहां से इसको ऑन कर देना है और एओडी स्टाइल्स के अंदर आपको चले जाना है। अब ये जितने भी जो स्टाइल्स हैं, डिजाइन हैं, वो आपको यहाँ पर पहले भी देखने को मिलती थी, लेकिन ऊपर की तरफ ये जो ब्यूटी ऑफ ह्यूमैनिटी की नई ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का वॉच फेस आया है वो काफी यहाँ पर इंटरेस्टिंग है। तो इसको हम लोग एक बार अप्लाई कर देते हैं और फिर देखते हैं कि इसकी एनिमेशन है वहां पर कैसी नजर आती है।
तो यार एनिमेशन तो काफ़ी इसके यहाँ पर स्मूथ है, बिल्कुल भी ले गए वो मुझे तो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है। और ब्यूटी ऑफ ह्यूमैनिटी, तो नेम से पता चल रहा है कि कुछ प्लेनेट टाइप की आप लोगों को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ना वो यहाँ पर मिली होगी। अब इसके अंदर आप लोगों को कोई कस्टमाइजेशन है वो तो यहाँ पर नहीं मिलती है, लेकिन स्टिल आप लोगों को नोटिफिकेशन के तौर पे एक नया फीचर है ना, नया ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है। लेकिन इसके अंदर कुछ लिमिटेड एप्लीकेशन है उन्हीं को आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर पाओगे, जैसे कि मैसेज, मैसेंजर, फोन, व्हाट्सअप, इन चार एप्लीकेशन को मैंने यहाँ पर सिलेक्ट करके रखा है। अब मान लो मुझे फेसबुक मैसेंजर के जो मैसेज है वो नहीं चाहिए, टेलीग्राम के मैसेज चाहिए, तो यहाँ पर मैंने इनको क्लिक कर दिया है और इन चार एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लिया है। तो पहले होता यह था कि किसी भी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन है ना वो यहाँ पर आता था, तो या तो आप लोग अपने फ़ोन को अनलॉक करके नोटिफिकेशन रीड करते थे या फिर डायरेक्टली आप लोगों को यहाँ पे जो लॉक स्क्रीन है यहाँ पर नोटिफिकेशन है वो मिल जाया करते थे। लेकिन अब से ऐसा नहीं होगा, आप लोगों की जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है यहाँ पर नोटिफिकेशन का जो आइकन है वो आपको यहाँ पर शेयर कर दिया जाएगा, तो उससे आपको पता ये चल जाएगा कि कौन सी एप्लीकेशन का कौन सा नोटिफिकेशन है वो हमको यहाँ पर मिला है, जो कि कुछ इस प्रकार से यहाँ पर नजर आने वाला है। तो जरूर से आप लोग इस फीचर को यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। बाकी इसको मैं यहाँ पर ऑफ कर देता हूँ क्योंकि यार बीटा अपडेट है ना, तो बैटरी ड्रेन है वो यहाँ पर कुछ ज्यादा ही होती है अगर हम लोग ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन रखते हैं। सेकंड चेंज आपको मिलेगा वॉलपेपर के अंदर। तो वॉलपेपर्स के अंदर मुझे ऐसा कोई बड़ा चेंज है वो यहाँ पर नहीं लगा है। Funtouch OS 12 update से Funtouch OS 13 update के अंदर हम लोग शिफ्ट हुए थे, तो काफी अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स हैं वहां पर ऐड किए गए थे वीवो की तरफ से। लेकिन इस बार तो Funtouch OS 14 update के अंदर कोई बड़ा चेंज है ना वो वॉलपेपर के हिसाब से तो आप लोगों को नहीं मिलने वाला है। बाकी नेक्स्ट चेंज आपको मिलेगा लॉक स्क्रीन सेटिंग के अंदर। अब आप लोग मेरी इन दो बात का याद रखना, Funtouch OS 14 का जो अपडेट है वो इस बार काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ है अपनी इन दो बड़े चेंज की तरफ से। जैसे कि फर्स्ट वाला चेंज है कंट्रोल सेंटर, इसके ऊपर आएंगे हम लोग थोड़ी देर के बाद में, और जो सेकंड चेंज है वो आपको मिलेगा कस्टम लॉक स्क्रीन के अंदर। अब आप लोग जैसा कि यहाँ पर स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कुछ इस टाइप का वॉलपेपर है वो मैंने यहाँ पर अप्लाई करके रखा है, और इस वाले क्लॉक विजेट पे आप लोग जैसे क्लिक करोगे तो जितने भी जो कस्टमाइजेशन के फीचर है ना वहां पर सामने निकल के आ जाएंगे। अब यहाँ से इसके आप लोग फॉन्ट्स हैं वो यहाँ पर चेंज कर पाओगे, जो कि कट्स लाइन वाले हैं, डबल लाइन्स वाले मिल जाएंगे, कुछ ज्यादा ही आप लोगों को बोल्ड नजर आ जाएंगे, स्लिम नजर आ जाएंगे, अलग-अलग तरीके के आप लोगों को फॉन्ट्स हैं वहां पर मिल जाएंगे। और ऊपर की तरफ आप लोगों को इसकी स्टाइल्स हैं वहां पर मिल जाएगी, जैसे कि एक तो ये वाली स्टाइल है, सेकंड ये वाली स्टाइल है और थर्ड ये वाली स्टाइल है। नीचे की तरफ आप लोगों को काफी सारे कलर्स हैं वहां पर मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये मैंने पर्पल कलर है इसको सेलेक्ट कर लिया है। लेफ्ट साइड में आप लोग जैसे स्वाइप करोगे तो इसका कलर है वो यहाँ पर फेड होता जाएगा, बाकी राइट साइड में स्वाइप करते जाओगे तो इसका कलर है वो आपको यहाँ पर डार्क कलर है उसके अंदर देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ से मैं इसको अभी इस तरीके से स्वाइप करूंगा तो आप लोग देखना कलर है वो कैसे यहाँ पर चेंज होता है। तो यहाँ पर ये पूरा आप लोगों को मैंने करके दिखा दिया है कैसे कलर ना वो इसके यहाँ पर चेंज होते हैं और इस टाइप के काफ़ी सारे कलर्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। तो जो कलर आप लोगों को पसंद है वो आप लोग यहाँ पर सेट कर पाओगे। और ये आपको एक अलग ही आइकन है वो यहाँ पर मिल रहा होगा जो कि कलरफुल आइकन है। तो इस पर भी एक बार क्लिक करके देख लेते हैं। तो हाँ गाइस, जैसे कि हमारा वॉलपेपर है ना उसके हिसाब से अपने खुद ने इसने एक कलर है वो यहाँ पर क्रिएट किया है और इस कलर को अप्लाई भी कर दिया है, लेकिन ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है। हम लोग तो हमारा वही वाइट वाला कलर है उसी को यहाँ पर अप्लाई कर लेते हैं। तो ये कुछ इस टाइप से यहाँ पर नजर आता है। बाकी एड क्विक इन्फॉर्मेशन के अंदर जाते हैं तो सिग्नेचर, तो जो चीज़ अगर आप लोगों को यहाँ पर टेक्स्ट, कॉन्टैक्ट नंबर, कुछ भी नंबर वंबर लगाने तो वो आप लोग डायरेक्टली यहीं पे लगा पाओगे। विजेट्स के अंदर किसी भी प्रकार का चेंज है वो नहीं हुआ है, लेकिन फ्यूचर funtouch OS 14 update के अंदर इन वाले ऑप्शन के अंदर आपको 4 से 5 नए ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि स्नैपचैट, इंस्टा, व्हाट्सएप और यहाँ पर टेलीग्राम। तो जो एप्लीकेशन आप लोग ज़्यादातर यूज़ करते हो बस उसको कुछ इस तरीके से स्वाइप करो और डायरेक्ट वो जो एप्लीकेशन है वो आपके यहाँ पर हो जाएगी ओपन। तो ये आप लोगों को कंप्लीट फीचर्स है वहाँ पर लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के हिसाब से यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एक और बड़ा चेंज है वो आपको मिलेगा आइकन्स के अंदर, जैसे कि यहाँ पर ये फ़ोन डायलर है वो तो यहाँ पर हमको चेंज देखने को नहीं मिला है, लेकिन नीचे की तरफ आप लोगों को ये जो फ़ोन डायलर का आइकन नज़र आता है ना वो आपको ज़रूर से थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलता है। और ऊपर की तरफ आई मैनेजर है उसका भी लोगो है वो कम्प्लीटली यहाँ पर चेंज हो चुका है। और यहीं पे नहीं, आपको जो कैलकुलेटर एप्लीकेशन है उसका लोगो है वो स्लाइटली डिफरेंट देखने को मिलता है पुराने वाले अपडेट से। नेक्स्ट वाले फीचर का नेम है यूट्यूब बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग। अब मेरे हिसाब से वीवो की तरफ से इस ऑप्शन के ऊपर काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर काम किया गया है। इस ऑप्शन को इनेबल करने के लिए सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है, थोड़ा नीचे की तरफ आपको चले जाना है और शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन के अंदर जाना है। स्मार्ट साइड बार इसको सबसे पहले ऑन कर देना है और ये जो ऑप्शन है ना सीन फंड्स फंक्शनलिटी, इस वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। बाद में यूट्यूब को ओपन करना है। अभी बेसिकली इस फीचर का वर्क ये है कि यूट्यूब के अंदर किसी भी वीडियो को अगर आप लोग प्ले करोगे तो क्या होता है, बैक आने के बाद में वो वीडियो है ना उसका म्यूजिक है वो ऑफ हो जाता है। तो अब से ऐसा नहीं होगा, जैसे कि यहाँ पर हमने इस वाले सॉन्ग को प्ले किया है। अब आपको साइड बार को यहाँ पर इस तरीके से स्लाइड करना है और आपको एक ये ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड स्ट्रीम। यूट्यूब यहाँ पर ऑफ हो चुका है लेकिन सॉन्ग है वो अभी भी चल रहा है। अभी मैं अपने फ़ोन को ऑफ करूंगा उसके बाद में भी ये जो सॉन्ग है ना वो यहाँ पर वर्किंग में रहेगा।
फ़ोन ऑफ हो चुका है, लेकिन स्टिल ये वाला जो सॉन्ग है ना वो अभी बैकग्राउंड के अंदर चल रहा है। तो ये वाला आपको एक काफ़ी अच्छा फीचर है ना वो मिलता है और ये वाला फीचर आपको साइड बार के अंदर ही मिल जाएगा। ऊपर की तरफ आपको बैकग्राउंड स्ट्रीम का ऑप्शन है वो नजर आ जाएगा। बाकी वॉलपेपर को लेके मैं थोड़ा सा गलत था, एक नया वॉलपेपर है ना वो ऐड किया गया है और वो काफ़ी यहाँ पर इंटरेस्टिंग है, तो उसके बारे में यहाँ पर चेक करते हैं। तो सिंपली आपको वॉलपेपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और राइट्स में यहाँ पर स्वाइप करते जाना है। तो एक नया वॉलपेपर है वो आपको मिल जाएगा। राइट साइड में स्वाइप करके ग्रेविटी स्पेस वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। तो सबसे पहले तो ये डाउनलोड होगा जिसकी साइज है 48 MB। तो इसका प्रीव्यू है वो हम लोग चेक कर लेते हैं। फोन को अगर आप लोग इस तरीके से स्लाइड करोगे ना तो वॉलपेपर है वो भी आपका यहाँ पर मूव होगा। तो इसको मैं यहाँ पर डाउनलोड पे लगा देता हूँ और जब तक यहाँ पर ये डाउनलोड होता है हम लोग बात कर लेते हैं हमारे एक और बड़े चेंज के बारे में जो कि आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर के अंदर। तो ये इस तरीके का नोटिफिकेशन शो होगा और हमारा वॉलपेपर है वो जल्दी यहाँ पर तैयार हो रहा है। कंट्रोल सेंटर के बारे में बात करें तो हाफ कंट्रोल सेंटर है वो कुछ इस टाइप से नजर आता है। बैकग्राउंड ब्लर है वो काफ़ी अच्छे तरीके तरीके से यहाँ पर मेंटेन किया गया है। बाकी जैसे आप लोग इसको स्वाइप करोगे तो फुल डिस्प्ले के अंदर कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर शो हो जाता है। राइट और लेफ्ट साइड में स्वाइप करके बाकी के ऑप्शन को आप लोग ट्राई कर सकते हो। बाकी वाईफाई और मोबाइल डाटा के ये जो दो बड़े टॉगल्स हैं वो आपको नजर आ जाते हैं। और ये जो ब्राइटनेस स्लाइडर है वो देखने में काफी ज्यादा सिंपल है, लेकिन ये बिल्कुल भी यहाँ पर लेग नहीं होती है। काफी स्मूथ परफॉर्मेंस है वो आपको इस ब्राइटनेस स्लाइडर के साथ में मिलेगा। तो ये मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। बाकी सेटिंग एप्लीकेशन को आप लोग ओपन करोगे तो आपको ये जितने भी जो आइकन्स हैं वो नजर आ रहे हैं, वो सभी आइकन्स यहाँ पर वीवो की तरफ से चेंज यहाँ पर इस अपडेट के अंदर कर दिए गए हैं। हल्के हल्के चेंज किया गया है जो कि नॉर्मल यूजर को तो इसके बारे में पता भी नहीं चलता है। जिस जिस तरीके से यहाँ पर ये वाले चेंजेस है ना वो यहाँ पर कुछ किए गए हैं। हमारा जो नया वॉलपेपर है वो हो चुका है डाउनलोड और अभी इसको हम लोग फटाफट से करते हैं अप्लाई और देखते हैं कि कैसी एनिमेशन है वो वीवो की तरफ से इस बार यहाँ पर ऐड की गई है। अप्लाई इसको गाइज यहाँ पर कर देते हैं तो हमारे फ़ोन के अंदर ये वॉलपेपर अप्लाई हो चुका है। और इसको अगर आप लोग इस तरीके से स्लाइड करोगे तो एनिमेशन ऐसे तो शो नहीं होगी, लेकिन फ़ोन को एक बार हम लोग करते हैं ऑफ तो हमारी लॉक स्क्रीन के अंदर भी ऑटोमेटिकली यही वाला वॉलपेपर है वो यहाँ पर अप्लाई हो जाता है। अभी मैं इसको अनलॉक करूँगा ना तो नई एनिमेशन है वो आपको यहाँ पर मिलेगी जो कि यहाँ पर कुछ इस प्रकार से है। तो वैसे यार सही है, एक नया वॉलपेपर है ना वो यहाँ पर आ चुका है। बाकी इतना भी कोई यहाँ पर इंटरेस्टिंग वॉलपेपर नहीं है कि आप लोग एक्साइटेड होके इसको यहाँ पर अप्लाई करो। अगर आपको वॉलपेपर्स कुछ इतने यहाँ पर पसंद है ही तो अगर आपको वॉलपेपर डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम एप्लीकेशन को ओपन करके आपको सर्च कर लेना है सहेज वॉलपेपर, तो आपको हमारा ये वाला टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जहां पर काफ़ी अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। और काफ़ी सारे लोगों ने इन वॉलपेपर को डाउनलोड किया है, इनके व्यूज़ ही आप लोग देख के समझ सकते हो। Forty five के अप्रोक्स लोगों ने इस वॉलपेपर को डाउनलोड किया है। तो ऐसे आप लोगों को इसके अंदर वॉलपेपर्स मिल जाएंगे, जाइए और यहाँ पर एक बार जरूर से ट्राई कीजिए। हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट चेंज के बारे में, जो कि आपको सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर मिलेगा। थोड़ा नीचे की तरफ आ जाना है और बैटरी वाले ऑप्शन के अंदर चले जाना है और बैटरी स्टाइल एंड परसेंटेज, तो यहाँ पर तीन नए ऑप्शन है वो आ चुके हैं। वर्टिकल, लैंडस्केप जो कि ऐसा यहाँ पर नजर आता है, इस वाले आइकन को देखना। बाकी वर्टिकल चेंज हो चुका है, सर्किल वाला चेंज हो चुका है और ये जो सर्किल वाला आइकन है ना वो वन प्लस के स्मार्टफोन है उनके अंदर हम लोगों को मिलता है और ओप्पो और रियलमी को आप भी आप लोग मान के चल सकते हो। तो ऐसा ही आप लोगों को बैटरी आइकन है वो अब से वीवो के जो स्मार्टफोन है उनके अंदर भी मिल जाता है। तो हम लोग कितना भी कर लो कि ये चार ब्रांड्स अलग-अलग है, लेकिन आपकी अगर नॉलेज थोड़ी बहुत यहाँ पर इंप्रूव है तो आपको पता ही होगा जो ये चारों ब्रांड्स है ना, वीवो, ओप्पो, रियलमी, वन प्लस, ये एक ही ओनर की कंपनीज है। तो फीचर्स तो यार यहाँ पर आने ही थे। नेक्स्ट चेंज आप लोगों को मिलेगा बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग के अंदर। तो हमारे फ़ोन की जो बैटरी है ना उसकी भी हेल्थ होती है और वो हम लोगों को परसेंटेज के अंदर यहाँ पर शो होती है। पहले ये वाला जो फीचर है वो हमारे आईफोन्स है उनके अंदर हम लोगों को मिलता था, लेकिन अब से ये वाला फीचर है वो सभी एंड्रॉइड्स हैं उनके अंदर भी मिलना स्टार्ट हो चुका है, जो कि Funtouch OS 14 update के साथ में इस अपडेट के अंदर हम लोगों को मिला है। 98% हमारे फ़ोन की बैटरी हेल्थ है वो हम लोगों को यहाँ पर शो हो रही है। तो ये चीज़ वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। जब मान लो हम हमारे फ़ोन को किसी को सेल करते हैं या फिर किसी से फ़ोन परचेज करते हैं सेकंड हैंड, तो हम लोग यहाँ पर आके देख सकते हैं कि यार इस फ़ोन की बैटरी है ना वो कितनी अच्छी है या फिर कितनी इसकी ख़राब परफॉर्मेंस है वो हम लोगों को मिलेगी अगर हमने इस फ़ोन को यहाँ पर बाई कर लिया होगा। तो इस टाइप के आपको काफ़ी सारे इसके अंदर चेंजेस हैं वो यहाँ पर नज़र आ जाते हैं। अब आप लोग भी अपने फ़ोन के अंदर स्मॉल विंडो है उसको यहाँ पर यूज़ करते होंगे, लेकिन उसके दो और नई तरीके हैं ना वो यहाँ पर ऐड इस अपडेट के अंदर किए गए हैं। अब आप लोग अब तक यहाँ पर क्या करते थे, अगर किसी एप्लीकेशन को स्मॉल विंडो के अंदर कन्वर्ट करना होता था तो आप लोग यहाँ पर रिसेंट बार के अंदर जाके इस एप्लीकेशन पे यहाँ पर कुछ इस प्रकार के क्लिक करने के बाद में आपको स्मॉल विंडो का ऑप्शन है वो यहाँ पर मिलता था, लेकिन अब से आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं है। दो नए और तरीके ना वो ऐड कर दिए गए हैं, जो कि फर्स्ट तरीका है वो तो मैंने आपको पहले ही यहाँ पर बता दिया है। स्मार्ट साइड बार है उस पर क्लिक करके किसी भी एप्लीकेशन पे आप लोग क्लिक करोगे तो डायरेक्ट वो जो एप्लीकेशन है वो स्मॉल विंडो के अंदर ही यहाँ पर ओपन होगी। तो इसको एक बार क्लोज कर दें और जो सेकंड और तरीका है ना जिसके बारे में आपको पता नहीं है उसके बारे में बात करते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर जो एप्लीकेशन स्मॉल विंडो को सपोर्ट करती है उनके साथ में आपको यहाँ पर ट्राई करना है। ऐसा नहीं कि आप लोग किसी फोन पे एप्लीकेशन को उठा लो वो यहाँ पर वर्क नहीं करेगी। तो यूट्यूब यहाँ पर वर्क करता है तो इसको हम लोग स्लाइड करके ऊपर की तरफ रख देंगे तो यहाँ पर एक टेक्स्ट लिखा हुआ भी आ रहा है ओपन स्मॉल विंडो, यहाँ पे लाके आपको छोड़ देना है तो डायरेक्ट वो जो एप्लीकेशन है वो स्मॉल विंडो के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। और यहाँ से आप लोग इस चीज को मूव भी यहाँ पर कर सकते हो अपने कंटेंट के हिसाब से। बाकी माइनस पे क्लिक करके आप लोग इसको छोटा भी यहाँ पर इस तरीके से कर पाओगे। यहाँ पर आप लोग इसको क्लिक करके पूरी बड़ी जो वाली विंडो है वहां पर क्लिक कर पाओगे। और I think इसकी जो साइज है ना वो भी यहाँ पर छोटी बड़ी होती है, जो कि आप लोग इस तरीके से यहाँ पर सेलेक्ट इसको कर पाओगे। तो काफी एक अच्छा चेंज है ना वो वीवो की तरफ से इस बार यहाँ पर किया गया है Funtouch OS 14 update के अंदर। तो गाइज यही सारे नए फीचर्स है वो आप लोगों को बताने थे। अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आई, हमारा वर्क अगर आपको पसंद आया तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और यार चैनल को भी यहाँ पर सब्सक्राइब कर लेना और हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको भी आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।